संविधान दिवस के अवसर पर कांग्रेस देश भर में 60 दिन तक संविधान रक्षक अभियान चलाएगी। ये अभियान 26 नवंबर से 26 जनवरी तक देश भर में चलाया जाएगा। इसमें संविधान की रक्षा, एक संविधान, समानता का अधिकार, आरक्षण की रक्षा, संविधान की गारंटी, भेदभाव से छुटकारा, संविधान का नारा समेत अन्य मुद्दों पर राज्यों में रैलियां, डोर टू डोर कैंपेन किए जाएंगे। वहीं इसी को लेकर हमारी सहयोगी कंचन कनोडिया ने कांग्रेस सांसद imran pratapgarhi से संविधान रक्षा अभियान, संभल हिंसा और बैलेट पेपर से चुनाव की मांग को लेकर बातचीत की। क्या कुछ कहा, सुनवाते हैं।
इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है कांग्रेस सांसद imran pratapgarhi. सर, संविधान को लेके आज आवाज उठाई है, बैलेट पेपर की बात की।
देखिए, कांग्रेस कांग्रेस हमेशा से कांग्रेस हमेशा से संविधान को बचाने की लड़ाई लड़ती रही है और चूंकि कांग्रेस ने संविधान दिया है तो बचाने की जिम्मेदारी भी हमारे कंधों पे है। और इसलिए आज का ये जो कार्यक्रम है, आपने देखा किस तरह से राहुल जी ने, आदरणीय खड़गे जी ने खुल करके ये बात कही है और हम संविधान को बचाने की लड़ाई सड़क से संसद तक हमेशा लड़ते रहे, लड़ते रहेंगे।
संभल में जो घटना हुई है उसके लिए क्या कहना चाहेंगे? डेलीगेशन भी कहा जा रहा है कांग्रेस पार्टी की तरफ से जाया जाएगा, राहुल गांधी भी जाएंगे।
आज SamvidhanDiwas है और आज ही आप संभल का सवाल पूछ रही हैं। संभल में यानी कि दिल्ली से 100 किलोमीटर दूर किस तरह से नौजवानों को मारा गया, 5 हत्याएं की हैं और वो सिस्टम ने की हैं, उसके विजुअल देश के सामने मौजूद है। कोई भी कहानी देश को प्रशासन सुनाए, लेकिन देश जानता है कि उन पांचों की हत्या किसने की है।
बैलेट पेपर की बात आज की गई है कि प्रदर्शन किया जाएगा ईवीएम के खिलाफ, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा।
मेरा भी आह्वान है देश के लोगों से कि ईवीएम से लोगों का भरोसा उठ रहा है, चुनावी प्रक्रिया से भरोसा उठ रहा है, तो चुनाव आयोग की पर दबाव बनाने के लिए और उनको सही बातें मनवाने के लिए मुझे लगता है देश के लोगों को, स्वतंत्र संस्थाओं को, राजनीतिक दलों को एकजुट होकर के ईवीएम के खिलाफ आंदोलन करना चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए। कैमरा पर्सन आकाश के साथ मैं कंचन, news India.